भाई देखिए साहब, अगर आप किसी भी क्वेश्चन में फंस चुके हैं तो घबराने की कोई बात नहीं है। क्वेश्चन की फ़ोटो खींचिए, क्रॉप कीजिए और सेंड कर दीजिए। पाँच सेकंड में आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा, चाहे वो क्वेश्चन आपका होमवर्क का हो, सीबीएसई बोर्ड का, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, राजस्थान, एमपी या अदर स्टेट बोर्ड का हो, चुटकियों में सॉल्व किया जाएगा। इसके साथ साथ जेईई मेंस, एडवांस, नीट और कक्षा छठवीं से लेके बारहवीं तक के फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी के क्वेश्चंस धुआंधार तरीके से सॉल्व किए जाएंगे। डाउटनट ऐप पे लाइव क्लासेस इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए क्लास नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स के लिए चलती है। तो आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनट ऐप, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। भाई देखिए साहब, एक बात तो स्पष्ट है कि चाहे छः महीने से चाहे एक साल से आप अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से क्यों न करते आ रहे हों, लेकिन अगर अंतिम समय में आपको कॉपी लिखने का तरीका नहीं पता है, ये नहीं पता है कि एग्जामिनेशन में कॉपी किस तरीके से लिखें ताकि हमारी कॉपी से एग्जामिनर अट्रैक्ट हो पाए और हमें अच्छा नंबर दे पाए, तो यकीन मानिए साहब आपका नंबर अच्छा नहीं आ सकता। इसलिए आज इस वीडियो को डिज़ाइन करने का सबसे सही वक्त है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपसे बात करेंगे कि एग्ज़ाम में कॉपी लिखने से पहले ये पांच बातें अगर आपके दिमाग में होंगी तो आप अपनी कॉपी को बहुत ज़बरदस्त तरीके से लिख पाएंगे, बिना किसी गलती के लिख पाएंगे, ताकि कोई भी एग्जामिनर आपकी कॉपी को देख के अट्रैक्ट हो पाएगा और आपको बहुत ज़बरदस्त नंबर दे पाएगा। स्टूडेंट, मात्र 10 मिनट की ये वीडियो है। ये 10 मिनट की वीडियो आपके 6 महीने की, एक साल की ज़बरदस्त मेहनत के बल पे बहुत ज़बरदस्त आउटपुट देने वाला है। इसलिए इन पांचों बातों को हो सके तो अपने नोट्स में लिख दीजिएगा, ऐसी जगह लिख दीजिएगा जहां आप कॉपी लिखने की प्रैक्टिस करते हैं, ताकि हर बार वो आपके दिमाग में खटक सके और एटलीस्ट एक बार अगर ये चीज़ बैठ जाएगी कि ये पांच चीज़ें मुझे एकदम हर हाल में फॉलो करना है, तो निश्चित तौर पे आप अपने एग्जाम्स की कॉपी को बहुत ज़बरदस्त तरीके से रिप्रेजेंट कर पाएंगे, बहुत अच्छे तरीके से प्रस्तुत कर पाएंगे। आइए स्टूडेंट, एक एक करके पांचों चीज़ों को समझते हैं और बहुत अच्छे तरीके से ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये पांच चीज़ें कौन सी हैं जो हमें कॉपी लिखने में काफ़ी मदद करेंगी। जो सबसे पहली चीज़ है कि जल्दबाजी आपको बिल्कुल नहीं करनी है। देखिए साहब, बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्या होता है कि जैसे ही पेपर मिलता है एकदम स्टार्ट हो जाते हैं। ऐसे में होगा क्या कि पेपर में जो क्वेश्चन उनको आ रहा होगा वो तो अच्छे तरीके से करेंगे और जो नहीं आ रहा उसको गलत सलत करके आगे बढ़ते जाएंगे, जिससे ओवरऑल कॉपी का रिप्रेजेंटेशन, प्रस्तुतिकरण बिल्कुल ख़राब हो जाएगा और एग्जामिनर को वो चीज़ बहुत ज़्यादा जो है वो बैड लगेगी, फिर नंबर कम आना तय है।
आपको स्टूडेंट हर एग्जामिनेशन में 15 मिनट का समय पेपर पढ़ने के लिए मिलता है, इसलिए स्टूडेंट्स इस समय को बिल्कुल लिखने में ना लगाएँ। पहले सबसे पहले पेपर को पढ़ें। इस 15 मिनट के अंदर आपको पूरा पेपर पढ़ के एनालिसिस करना है कि कौन-कौन सा क्वेश्चन आ रहा है और कौन-कौन सा क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है। जो क्वेश्चन आ रहा है उसकी सबसे पहले पेंसिल से टिक कर दें और उसे क्रम वाइज लिखना शुरू करें। अगर पूरा पेपर आपको आ रहा है तो एक क्रम से लिखें, अगर पूरा पेपर नहीं आ रहा तो जो प्रश्न आपको आ रहा है उसको सबसे पहले लिखें और सटीक तरीके से लिखें, इस तरीके से लिखें कि बिल्कुल गलतियां उसमें ना हो। तो पेपर मिलने के साथ ही एकदम जल्दबाजी नहीं करना है स्टूडेंट्स। जल्दबाजी में किया गया काम हमेशा गड़बड़ होता है, इसलिए आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। 15 मिनट तसल्ली से पेपर को पढ़ना है और उसके बाद से अपनी स्ट्रेटजी के साथ अपनी अगली रणनीति का उपयोग करके और पेपर को बहुत अच्छे तरीके से टैकल करना है, अपनी कॉपी को बहुत अच्छे से लिखना है। आप यहाँ पे दो डायग्राम देख रहे हैं स्टूडेंट्स, ये 15 मिनट सबसे पहले पेपर पढ़ रही हैं और पेपर मिलते ही ये लिखना शुरू कर रही हैं। इन्हें क्या लगता है कि 15 मिनट अगर पहले आप इनसे लिखती हैं तो आप अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगी? जी नहीं साहब, ज़रूर इनकी कहीं ना कहीं गलती होगी क्योंकि इन्होंने जल्दबाजी में काम शुरू किया है। और अगर आप पेपर को 15 मिनट पढ़ लेते हैं तो आपको आइडिया लग जाता है कि आपका पेपर किस लेवल का आया है और किस अकॉर्डिंग आपको अपने पेपर को सॉल्व करना है। इसलिए 15 मिनट का समय आपको दिया गया है तो आप उसका यूटिलाइज कीजिए और बहुत तगड़े तरीके से अपने एग्जामिनेशंस की कॉपी को प्रस्तुत कीजिए एग्जामिनर के पास। जो दूसरी चीज़ स्टूडेंट आप सभी को इस्तेमाल करनी है और कॉपी लिखते समय तो ये दिमाग में अपनी इस बात को हमेशा के लिए फिट कर लेना है। क्या है साहब दूसरी बात? कि पेपर को क्रम से हल करना शुरू करें। अब देखिए साहब, अगर आपको पूरा पेपर नहीं आता है तो भी मैं बताऊंगा कि उस स्थिति में क्या करना है, लेकिन अगर आपको पेपर पढ़ने के बाद ऐसा लगता है कि पूरा पेपर मैं सॉल्व कर लूंगा तो एक क्रम से शुरुआत करें। क्वेश्चन नंबर 1 से शुरू करें और लास्ट तक एकदम क्रम से चलते जाएं, यानी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इस तरीके से, या फिर लास्ट से शुरुआत करें, लास्ट वाले क्वेश्चन से शुरुआत करें और एक नंबर क्वेश्चन तक चले आएं। ये कंडीशन कब होगा? जब आपको पेपर पूरी तरीके से सॉल्व करना आ रहा होगा, सारे क्वेश्चन आपको आ रहे होंगे। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये दिक्कत होती है कि साहब मुझे पूरा क्वेश्चन तो नहीं आ रहा, तो पूरा जब क्वेश्चन नहीं आ रहा तो आप अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग आंसर लिख सकते हैं, इसमें आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा।
जैसे मान लीजिए पहला दूसरा क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आंसर नंबर थ्री डालेंगे और यहाँ से आंसर नंबर थ्री को लिखना प्रारंभ कर देंगे। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप क्रम से लिखेंगे, लेकिन अगर आपको पेपर पूरा आता है तो क्रम से लिखेंगे तो एग्जामिनर को कॉपी चेक करने में बड़ी आसानी होगी और इससे आपके नंबर कटने के चांसेस कहीं हद तक कम हो जाएंगे और आपको अच्छा नंबर मिलेंगे। इसलिए स्टूडेंट्स सबसे पहले तो पंद्रह मिनट पेपर पढ़िए। अगर आपको पेपर पूरा आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है। फिर दूसरे स्टेप का आप इस्तेमाल करेंगे, पेपर को क्रम से लिखेंगे। और पंद्रह मिनट पेपर पढ़ने के बाद अगर आपको लगता है कि हाँ साहब मुझे तो ये क्वेश्चन नहीं आ रहा, ये क्वेश्चन नहीं आ रहा, तो उसको छोड़ते जाइए। जो जो क्वेश्चन आ रहा है पहले उसको बहुत सटीक तरीके से और अच्छी हैंडराइटिंग में अपने कॉपी में रिप्रेजेंट कीजिए और उसका अच्छा आंसर लिखिए। ये दूसरी टिप्स आपको हमेशा इस्तेमाल करनी है, आज से ही प्रैक्टिस करनी है। स्टूडेंट, इस वीडियो को एक महीने पहले बनाने का उद्देश्य यही है ताकि आप इसको प्रैक्टिकल तरीके से इस्तेमाल कर पाएँ और एक महीना पहले से अगर आप इसको इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो निश्चित तौर पे आप एग्जामिनेशंस में बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाले हैं। तीसरी चीज़ स्टूडेंट, हम जानते हैं कि तीसरी चीज़ क्या है। तीसरी चीज़ ये है कि एक समान हैंडराइटिंग में कॉपी लिखें। भाई देखिए साहब, होता क्या है और बड़ा मज़ेदार पक्ष भी है कि शुरू में जब हमें कॉपी मिलता है तो उसमें हीरा मोती जड़ के और बहुत तगड़े तरीके से कॉपी लिखते हैं हम, लेकिन जैसे जैसे एक समय बीतता जाता है और हमें लगता है कि अभी ये प्रश्न छूट जाएगा, एकदम गोज गोजने लगते हैं एक तरीके से कॉपी में। तो सबसे पहले आप ये जानिए कि शुरू में इस तरीके से हीरा मोती लगाने की क्या ज़रूरत है। आप अगर इस तरीके से भी नहीं लगाएंगे फिर भी आपको नंबर मिलेगा, क्योंकि इस हीरा मोती का नंबर नहीं मिलता है साहब, ये आपके आंसर का नंबर मिलता है। इसलिए प्रॉपर तरीके से बीस तरीके से उसमें फूल बनाना बंद कीजिए। आपको क्या करना है, हेडिंग लिखना है और इस तरीके से दो लाइन इस तरीके से खींच देना है। ये आपका हेडिंग के तौर पे हो जाएगा, या आप डार्क पेन से अगर आप लिख देते हैं तो वही हेडिंग हो जाता है। और उसके बाद आप एक समान हैंडराइटिंग से लिखना प्रारंभ करें। ये नहीं कि शुरू के दो पेज आप, आपने पूरा विश्व सुंदरी जैसा जो है वो राइटिंग लिखा है और उसके बाद से जो राइटिंग लिखा है वो एग्जामिनर को समझ ही नहीं आ रहा है। तो ऐसे में क्या होता है कि ऐसा लगता है कि दूसरे ने आपकी कॉपी को लिखा है, या जितना समझ में आता है उतना का नंबर तो बेस्ट आपको मिलता है और जो समझ में नहीं आता है उसका नंबर आपको काट लिया जाता है। इसलिए स्टूडेंट्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एक समान हैंडराइटिंग से लिखें। अगर लिख रहे हैं तो ऐसे ही लिखें, पूरे कॉपी में ऐसे ही लिखें ताकि आपको समान और अच्छा नंबर मिले। अब इसका क्या उपाय है? आप कहेंगे कि साहब जब क्वेश्चन छूटने लगता है तो वहाँ पे दिमाग काम नहीं करता और जल्दबाजी में हम लिखने लगते हैं। मैं आपसे कहता हूँ कि सारे क्वेश्चंस को जो है वो निर्धारित समय बना के लिखिए। ये नहीं कि शुरू में जो आपको जो आंसर मिला है उसका आप एकदम रच रच के आंसर लिखें और लास्ट के लिए जल्दबाजी करें। नहीं साहब, आपको शुरू वाले आंसर को भी मैक्सिमम से मैक्सिमम पाँच से दस मिनट में लिख देना है अगर वो बड़ा क्वेश्चन है तो। अगर वो दो नंबर का क्वेश्चन है तो मात्र दो मिनट में आपको उसका आंसर लिखना है, ठीक है। तो इस इस पूरे टिप्स के माध्यम से मैं यही आपको बताना चाहता हूँ कि एक समान हैंडराइटिंग से अगर आपकी कॉपी लिखी होगी तो एग्जामिनर बहुत अच्छे तरीके से आपकी कॉपी से अट्रैक्ट होगा और काफ़ी अच्छा नंबर आपको देंगे। देखिए साहब, आपने कितना पढ़ा है अपने एग्जामिनेशन के लिए ये एग्जामिनर नहीं जानते हैं। ये कैसे वो जानते हैं? वो आपकी कॉपी के माध्यम से ही आप एग्जामिनर ये जानते हैं कि आपने कितना मेहनत किया है। ऐसे में अगर आपकी कॉपी का रिप्रेजेंटेशन अच्छा नहीं रहेगा, उसमें आपका आंसर सटीक नहीं रहेगा, तो फिर चाहे आप कितना भी पढ़े क्यों ना हो, आपको नंबर नहीं मिल सकता। इसलिए कोशिश करें कि ज़मीनी हकीकत पे, अर्थात प्रैक्टिकल तरीके से क्वेश्चन का आंसर लिख के प्रैक्टिस करना शुरू करें, ताकि आप बहुत अच्छे तरीके से अपने एग्जाम्स की कॉपी में उस चीज़ को रिप्रेजेंट कर पाएँ। क्योंकि सिर्फ अगर आप पढ़ लेंगे तो उससे कोई मतलब नहीं बनता। इसलिए प्रश्नों का उत्तर लिख के पढ़ने की प्रैक्टिस करें, लिखते जाएंगे तो प्रैक्टिस भी बनती जाएगी एग्जामिनेशन के लिए और अच्छा प्रदर्शन भी आप कर पाएंगे। चौथी चीज़ जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है और अक्सर स्टूडेंट इसी में जो है वो गलती करते हैं जिनसे उनका पेपर छूट जाता है, कई क्वेश्चन अधूरे रह जाते हैं। क्या है चौथी चीज़? कि समय निर्धारित करके प्रश्नों का उत्तर लिखें। भाई देखिए साहब, ये चीज़ बड़ा इंपॉर्टेंट है और इस चीज़ को इस वीडियो के माध्यम से इंक्लूड करने का यही मकसद है कि बहुत सारे स्टूडेंट एग्ज़ाम बात कहते हैं कि साहब मेरा दो तीन प्रश्न छूट गया, क्या उसका नंबर मिल जाएगा, प्लीज़ बता दीजिए, प्लीज़ बता दीजिए। तो देखिए पहले ही मैं बताता हूँ कि देखिए शुरू हो या लास्ट हो, सबसे पहले तो आपको निर्धारित कर लेना है उन पंद्रह मिनट के अंदर ही कि किस प्रश्न पे आपको कितना मिनट देना है। अगर वो दो पेज का आंसर है तो इस स्थिति में आपको मैक्सिमम 10 से 15 मिनट देना है। 10 से 15 मिनट में जो है वो आपको उत्तर लिख देना है। अगर आप समय निर्धारित करके एक एक सेक्शन को करते जाएंगे तो निश्चित तौर पे समय के अंदर ही आप पूरे पेपर को सॉल्व कर पाएंगे और बहुत अच्छे तरीके से जो है वो अपने एग्जाम्स की कॉपी लिख पाएंगे। कई बार होता क्या है कि जो चेकिंग करने वाले आते हैं उनके ऊपर जो है वो बच्चे टकटकी लगा के देखने लगते हैं, ऐसा लगता है कि शक्तिमान आया हुआ है, है ना। उनके ऊपर नहीं देखना है स्टूडेंट, वो तो आएंगे, वो अपना काम कर रहे हैं और चले जाएंगे। लेकिन आप अगर कॉपी में ध्यान नहीं देंगे, आप अगर आंसर को नहीं लिखेंगे तो आपका समय धीरे धीरे निकल रहा है। उतना ही निर्धारित समय के अंतर्गत आपको पूरा पेपर लिखना है। तो ना चेकिंग वाले के ऊपर ध्यान नहीं देना है, वो कोई शक्तिमान नहीं है कि आप देख लेंगे तो उनकी शक्तियाँ आपके अंदर आ जाएगी।
आप जो है वो एकदम दृढ़ हो होके अपने आप को एकदम सख्त करके और अपने एग्जामिनेशन की कॉपी लिखिए। किसी के ऊपर देखने की ज़रूरत नहीं है। निर्धारित समय के अंदर प्रश्नों का उत्तर लिखिए ताकि कम समय में आपका पूरा पेपर सॉल्व हो पाए और लास्ट में बचे समय का इस्तेमाल आप रिवीजन करने में लगाएं, ये देखने में लगाएं कि कहीं पूरे प्रश्न पत्र में आपको कहीं गलतियां तो नहीं हुई आपसे या किसी क्वेश्चन का आंसर तो नहीं छूट गया। ये सारी चीज़ें आपको चेक करनी है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये ध्यान, ध्यान देना है कि समय निर्धारित करके आपको प्रश्नों का उत्तर लिखना है ताकि निर्धारित समय के अंदर आप अपने पूरे प्रश्न पत्र को सॉल्व कर पाएं। नेक्स्ट और लास्ट स्टेप स्टूडेंट आपको हमेशा अपने दिमाग में फिट रखना है, क्या है कि ज़्यादा काट पीट ना करें और जहां ज़रूरी हो वहां डायग्राम यानी कि चित्र ज़रूर बनाएं। होता क्या है स्टूडेंट्स कि बहुत ज़्यादा काट पीट करने की आदत होती है, एक बार लगता है कि यहाँ थोड़ी सी गलती हो गई तो ऐसे काटेंगे नहीं। जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पे लिखा है लाइट, तो लाइट को एक बार अगर काट देते हैं इस तरीके से तो ये भी हमारा काटा हुआ माना जाएगा। लेकिन हमारी आदत क्या है स्टूडेंट्स, हम में से मैक्सिमम स्टूडेंट्स की आदत है कि पूरा उसको जब तक जो है वो डार्क नहीं करेंगे इस तरीके से तब तक कहाँ मानने वाले। और इस तरीके से डार्क करने के चक्कर में पीछे वाला पेज भी ख़राब होता है और पूरा आंसर के वजह, पूरा आपने बहुत अच्छा आंसर लिखा है लेकिन ये डार्क वाला हिस्सा ही चमकता है, है ना, ये बड़ा भद्दा लगता है स्टूडेंट्स। इसलिए अगर कोई चीज़ गलती होती है, सपोज that आप लाइट लिख रहे हैं, ये गलती हो गई, तो एक बार इस तरीके से आपको कर देना है, ज़्यादा काट पीट या गोजा पाती नहीं करना है, क्योंकि अगर ऐसा करेंगे तो फिर आपकी कॉपी में सिर्फ और सिर्फ काट पीट ही दिखेगा और फिर मज़ा नहीं आएगा। और फिर लास्ट में कहेंगे कि ये, ये मैंने क्या कर दिया, ये तो सबसे बड़ी गलती हो गई, और फिर चिल्लाते हुए एग्जामिनेशन सेंटर से बाहर निकलेंगे। ऐसा नहीं करना है स्टूडेंट। एग्जामिनर को हमें अट्रैक्ट करना है अपनी कॉपी के द्वारा। ऐसे में स्टूडेंट अगर हम अच्छी तरीके से कॉपी को रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, शानदार और सुंदर तरीके से अपने कॉपी को रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, तो कोई भी एग्जामिनर हमारी कॉपी से अट्रैक्ट नहीं हो पाएगा। इसलिए स्टूडेंट्स अपने एग्जामिनेशन की कॉपी को बहुत तगड़ा लिखना है और जहां पे डायग्राम कहे वहां डायग्राम यानी चित्र ज़रूर बनाना है। इसका एक अलग प्रभाव एग्जामिनर के ऊपर पड़ता है, क्योंकि जो पढ़ने वाले स्टूडेंट्स नहीं होते हैं वो चित्र को कभी नहीं बनाते, क्योंकि उन्होंने प्रैक्टिस ही नहीं किया होता है। ऐसे में अगर आप चित्र बना देते हैं तो इससे आपकी टैलेंटी का अलग अनुमान लगता है और आपको नंबर मिलने का चांसेस कई गुना बढ़ जाता है। स्टूडेंट इन चारों पांचों टिप्स को आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए, ऐसी जगह चिपका दीजिए जहां आप एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, जिससे ये चारों पांचों चीज़ों का इस्तेमाल करके आप आज से ही अपनी कॉपी लिखने के प्रैक्टिस को बनाए रखें और आज से कॉपी लिखने की प्रैक्टिस जो है वो शुरू कर पाएँ। लिखिए कमेंट सेक्शन में कि कौन से आज से आप अपनी जो है वो सब्जेक्ट की प्रैक्टिस करने वाले हैं, वो भी लिख के। तो मुझे उम्मीद है स्टूडेंट्स कि मैं अपनी बातों को बिल्कुल स्पष्ट तरीके से आप सभी तक प्रस्तुत कर पाया हूं।
अगर आपको हमारी वीडियोस ये पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, Motivation वाले Bhaiya को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल का एक ही उद्देश्य है कि एग्ज़ाम तक आपको बहुत ज़बरदस्त तरीके से मोटिवेट रखना, ताकि आप अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी बहुत ज़बरदस्त तरीके से और धमाकेदार तरीके से कर पाएँ। लास्ट में ज़रूर लिखिएगा कि साहब मैं आज से अपने एग्ज़ाम्स की प्रैक्टिस करने वाला हूँ, Exam Me Copy likhe के तरीके के ऊपर प्रैक्टिस करने वाला हूँ और अपने आप को परफेक्ट बनाने वाला हूँ। God bless you all students, love you all, take care.